हलो फ्रेंड्स केमेस्ट्री की दुनिया में केम लर्णपी के साथ आप सबीका स्वागत है वेलकम तू केम लर्णपी यूए स्पेक्ट्रोस्कॉपी का एक और पार्ट के साथ हाजिर है बट आपको अभी तक डायन सिस्टम एन कॉंट्यूकेशन के बारे में नहीं पता है तो यहां से इस लिक के माध्यम से आप पार्ट वन देख सकते हो इस वीडियो में हम दाइन सिस्टम के एक्जमपल करना सिखेगे यानि कि होवो सिस्टम क्या है हेट्रो सिस्टम क्या है वह एडेंटिपाइब करना सिखेगे तो चलो स्टार्ट करते हैं कि यहां पर कुछ एक्जम्पल दिये गए हम सॉल्व करना ट्राइब करें और सुल्व करना सिखेंगे लाइन सिस्टम यानि कि यूई स्टेक्रस कॉपी में एक पाइट है डाइन सिस्टम उसके एक्जम्पल कैसे सॉल्व करते हैं वह देखते हैं सब्सक्राइब यहां पर हमें दिया गया है ओपर इसके साथ double bond carbon methyl group CH double bond CH double bond CH 3 यहां पर एक यह एक एक्जम्पल दिया गया है और मैंने लास्ट वीडियो में आपको बताया था कि कोई भी हमारे पास structure होता है कोई भी मॉलेक्वी प्रेजंट होता है उसमें हमें सबसे पहले तो ये देखना है कि उसमें कॉंज्यूकेशन प्रेजंट है के नहीं कॉंज्यूकेशन किया साय ये और ये अज होती है उसके अलावा कहीं से सब्सक्राइब यहां पर देख सकते हो कि एक मेरे पास रिंग प्रेजन्ट है उसके साथ कार्बन डबल बॉंड कार्बन मिठाइल ग्रूप से हैं से यहां से लेकर यहां तक यह वादे आम सुप्य कर्ढीक्शन में हैं उसके साथ यह यहां पर जो भूर आपकी और साइक्लिक डाइन सिस्टम हुरी अब मैंने आपको प्रिविएस वीडियो में बताया था कि और साइक्लिक डाइन सिस्टम की वेल्यू होती है टू वनफोर नेनो मीटर जो हमने यहां पर रख दी हमने एक अधिक्येशन कर दिया कि हमारा जुब ऑस्ट्रक्चर योश्में और साइक्लिक डाइन सिस्टम प्रिजट्ब है तेन हमें क्या पता करना है उसके बाद हमें पता करना है उसमें ढाल जिंगैसी कि आधीम Ooוא प्रिजेंट है करना है । हो तो यहां देख सकते हो कि एकन्डुके fonctionne सांधे डबल सिंगल डबल का के लएंँ गयों नहीं है यह देख सकते ह्कुत celebr的 को सहने करन से जो कर से होता है उसके जो सकता है वो आफर रिंग में परट लेते हैं से हम रिंग रैसिडियु कहते हैं घृक यहां पर दिखन रहा है कि यहां पर कार्बन है कौन्जुकेशन में प्रेजन धे उसका जो नेबरिंग कार्बन है जो दोनों जीनियग में प्रश्जाय ले यानि निकि वीस्वेस हम levels कर सकते हैं यानि इस सम से दिखाया हैं कि को इसलिए इस जी मोलेक्यूल में दो रिंग रेसट्टिू प्रेजन्ट है एक रिंग रेसट्टिव की किमत होती है फाइव नैनोमेटर यानिकि ही होती है टैन न मैंट है एक्जो साइकलिक डबलबंड एक्जो साइकलिक डबल बॉंड यानि कैसे होगा? कि आपका जो मॉलेकील होगा ऐसे रिंग प्रेजन्ट होगी और उसमें से बहार की साइड डबल बॉंड निकलते होगे वह जो डबल बॉंड होगे वह एक कारवन यहां से चुड़े होगे और दुसरा ऐसे बहार निकलते होगे और दुसरा कोई कार्बन यहां पे होगा पर यहां पर डबल बन ऐसे बहार के साथ निकलते होगे और वह जो कार्बल बन बहार के साथ निकलते होगे वह रिंग के कार्बन के साथ कनेक्ट होगे तब वह एक्जोसाइक्लिक डबल बन कहे आप और उसे हम ऐसे क्रोस से ऐडिंटिफाइब करते हैं यहां पर देख लो कि यहां पर दिंग प्रेजन्ट है और यहां पर डेवल बाहर की शायड नहीं कर रहे हैं मूंत तो इस कारवन के साथ जूड़े हुए तो यह दर्वर्ण एक्ष्ट साध्लिक बॉर्ण से डिफैन करें उसे अर धे कॉराश कि हिसानी से हिसाने से अकट होती है लास फैर दो मियता जैसर जैसे जैसे एक्षट सब्सक्राइब की नंबर बढ़ते जाते हैं वैसे वैसे उसकी वैल्यू बढ़ती जाती है पर यहां पर सिर्फ एक ही है तो प्लस पर नेनो मीटर ही होगा यहां पर हमने रख दिया देन उसके अलावा हमारे पास यह ने लसके अब निहीं यहां पर प्रिज लह इंथा एक एक जुड़ा हुआ है इसके लिए हम यह मिठार ग्रुप को क्यल्कुलेट करेंगे यहां पर यहां पर जह सब स्बस को यहां2 हां doc तो मिथार ग्रुप की वैल्यू प्लस्फव नेनोमीटर सबश्चीटुशन जो सबश्चीटुशन की जो वैल्यू होती थी वह हमने टेबल में देखा था तो आप अभी तक नहीं देखा था तो आप पार्ट बन देख सकते हो लिंक दी गए है तो यह टोटल वैल्यू आ मैक्सिमम होगा यानि उस मोलीकुल कर लेम्ड़ा मैक्सिमम होगा तो इस यहां से हम में सब Self 202 वान 46 नेनोमीटर टेन लेनवनIs ita फार्म देन तो टृतल वेल्यू होगी को टूर ठटी whenever नेनोमे мир i Mum को नेक्स्ट एक्जंपल है हमारे पास एक यहां पर रिंघ प्रेजन यहां पर है अब एसमें देख सकते हो कि एक डबल बंड यहां पर प्रेजंट यहां देखा था कि यहां पर रिंग में होता है यानि कि ओपन चेन होगा नहीं होता है कोई एक रिंघ में ही present होना चाहिए अगर कोई एक रिंग में प्रेजंट होता है तो उसे हम होमो सिस्टम कहते हैं और हिट्रो सिस्टम किसे कहते हैं कि आपके जो कॉंजुकेशन प्रेजंट होता है वो कॉंजुकेशन अलग-अलग रिंग में प्रेजंट होना चाहिए तब ही वो हिट्रो सिस्टम हम कहेंगे हि pasa ala ul debaungen और कोन्जुकेशन में भी है यानिकि डवल सिंगर रहा है कॉन्जुकेशिन भी यहां पे present है अलग-अलगई टेया तो यहां पे आप कहसा को कर यहां पे हिट्डो ऐन्यूर्थर डाइन certain एक्षिथ में प्रचाइब होता है तो उसकी वैल सुनधी होती है देन उसके बाद extra-conjugated double bond present है यहां पर तो यहां पर आप देख सकते हो कि यह conjunction यहां से लेके यहां तक है उसके अलावा double bond present नहीं है यानि कि 0 nanometer then exocyclic double bond अब यहां पर आपको समझने की बात है कि अगर मैं यह यह लेता हूं तो यह रिंग से यह double bond बाहर के साइड निकलता है यानि कि एक exocyclic double bond यहां पर अब इस रिंग में देख लेते हैं यह रिंग के साथ यह double bond बाहर के साथ connected है तो यह भी exocyclic calculate हो गए यह double bond इस रिंग के लिए यह double bond तो दो के 10 नेनोनेटर प्रेजंट होता है रिंग रिच्टी था आपका ने बरिंग आपका क्यालकुलेट हम कर सकते हैं जैने कि यह तो कॉंट्टॉकेशन ने उसका नेबरिंग एग यह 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 हमारे पास टोटल चारिंग डेसीड्यू रिजन्ट है जैने की एक का पांच तो चार का 20 तेन मिठाड ग्रुप फे प्रेजन्ट है अब मिठीड ग्रुप दो है यहां पर एक यहां पर अपर जेख सकते हो कि यह कोंदूकेशन है क्या सिस्टम एक सिस्टम को में ले लो तो आपका पूरा है सिस्टम से हमने आइडेंटिफाइड कर सकते यानि की वह सिस्टम होती है वह से आपका सकता है यानिकि उसके साथ जितना भी जुड़ा होगा वह उस सिस्टम के one of the part कह सकते हम उसके अलावान नहीं तो यहां पर आप देख सकते हो कि यहां पर जुकेशन प्रेजन्ट है उसके साथ यह मिधार्ट जुड़ा हुआ है तो एक कॉंजुकेशन का one of the part हम कहेगे पर यह जो मिधार्ट ग्रूप है वह मिधार्ट कॉंजूकेशन में आता नहीं है तो इससे हम कैल्कुलेट नहीं करें यानि कि इस पूरे मॉलेक्विल में एक ह यह वाल ठीक है देन मिधार्ट ग्रूप की वैल्यों में बता है पांच नैनोमीटर एक मिधार्ट ग्रूप है तो एक की पांच नैनोमीटर हो गए टूटल लेमड़ा मैक्सिमॉम हुआ हमारे पास 249 नैनोमीटर देन नेक्स एक्जमपल सीचेचरीएच डबल दॉनसी इचिंणल बॉनसी ओननट सीच कि हमारे पस्यापि ओपन टें प्रिजंट रेन ने फिर इसमें कांचुधकेटन कू KNOW यहां पर यहां श्यॐं अब उसके अलवा देखलो कि ओपन चैन की वेल्टियर की बैले यहां पर जुड़ा है और दूसरां यहां पर दो मिहां जुड़े यानिके टू इंटु इंटौ फाह नमe lemda maximum हुआ हमारे पास तू तू फॉट नेनो मिटे इस अ तूट रे टोफोड नेनो मिटे घ्र एक यहां पर नेनो मीटे UP तुसमें कॉंजूकेशन कहां पर एक यहां पर प्रेजंट है दूसरा यहां पर प्रेजंट है और तीसरा यहां पर प्रेजंट है तीन यहां पर डबल बॉन प्रेजंट है और तीनों तीन एक दूसरे के साथ Conjugation में Present है, अब इसमें सबसे पहले तो Конて कि सिस्टम Ж cert होगी, और यहां पर आप देख सकते हो 21 यही bet है कि होमो यहां पर कालकुलेट कर सकते हैं और उसके आलबहा यहां पर जोटबरबहन अलग सिस्टम में भी है ॉध्य खियां औल सिंगल डबल कि तो वह सीस्टम हम हम सक्वाइब कर सकते हैं This system हम्निक्र करना चाहिए तो जबी आपके पास ऐसे और egzampal में और एत्या को आदे हैं जिसमें होमो मलया और तो आप ऊसमें से जिसकी सब्स्यारओध चाहिए है वो system आपको calculate करनी है और यहां पर देख सकते हो कि मैंने प्रिविएस वीडियो में आपको वैल्यू बताई थी कि होमो सिस्टम की वैल्यू होती है 253 नैनोमेटर एंड हीट्रो सिस्टम की वैल्यू होती है 214 नैनोमेटर यानि कि उस रूल्स के हिसाब यहां पर होमो सिस्टम कैल्कुलेट हम करेंगे तो वही हमने यहां पर कैल्कुलेट की डबल सिंकर डबल यह वाली कि शिस्टम हमने कैल्कुलेट कर ली यानि कि यहां पर होमो सिस्टम हो गए देन उसके अलावा एक्स्ट्रा कॉंजूकेटर डबल बॉन तो यहां पर और प्लंट प्रिजंट कि एकश्ट्र सेकर युद्टीosta से एल यह करता यह चtown को सबखलबन नेकर यह पर मेटे हम चैनल के लिए यह यहाँ यह पर होगा यई रिंग के लिए यह पर एक अले नहीं आधा है इस चैनल प्रेजंट में हमारे पास exocyclic bond double bond 2 present है एक का पांच दो का 10 then ring residue अब देखना है कि यहां पर conjugation present है यह भी conjugation है तो हमें यह पूरा conjugation देना पड़ेगा क्योंकि conjugation होता है उसके जो neighboring carbon होता है वो ring का one of the part होना चाहिए और आगे चाहिके वो होगा इसलिए वो ring residue हम calculate करते हैं यहां पर देख लो कि बंद्गेसं और के नेबराइंग कैर्बन is 1 कहा है डुली फट्रन पाक द्रप का होगा यानी या पर 2 62345 तोटल पाँच रिंग रेशिय्डी प्रेजन्ट है यानी ये ये खांच 2005 तोटल लेर मैक्सिम्मिम् amor कितना हुआ यहां पर 318 नैनोमीटर ऐसे और एक एग्जम्पल यहां से आपको अच्छी तरह से पता चल जाएगा मेरे पास एक रिंग प्रेजंट है दूसरी दियंग यहां पर कॉंजुकेशन यहां पर double single double यानि कि एक ही रिंग में प्रेजंट है यानि कि यहां पर Homo system हम calculate करेगे Then Extra Conjugated Double Bond नहीं है Exocyclic Double Bond है कर नहीं है यहाँ पर बाहर की साइट एक भी Double Bond निकलते नहीं है यानि कि Exocyclic Double Bond 0 है Then Ring Residue तो यहाँ पर Conjugation present है उसके अलावा 1 Ring Residue 1, 2, 3, 4 4 Ring Residue present है यानि के 20 जैन सब्सक्राइब यहां पर कॉंजुकेशन प्रेजंट है और यहां से चियल जुट रहा है कॉंजुकेशन के कार्बन के साथ तो यह क्लोरीन हम कैलकुलेट करेगे अब क्लोरीन के वैल्यू कितनी होगी तावी नेनोमीटर तो वह एड हो गए तो टुटल लेमड के उपर से आपको डाइन सिस्टम के एक्जांपल सौल करना सीख लिया होगा अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेर एंड सब्सक्राइब कर दो एंड सैड पे दिये गया बेल आइकोन भी प्रेस कर दो ताकि जैसे ही मेरा नया वीडियो आए तुरंत ही आप आपको नॉटिफिकेशन मिल जाए एंड मेरी चैनल और इस वीडियो के रिलेटेड आपको कोई भी सजेशन या पैरी हो तो आप कॉमेंट बॉक्स में कॉमेंट कर सकते हो या फिर मेरे इंस्टाग्राम आइडी डिस्क्रिप्शन ने दिया गया है वहाँ से आप मुझे ड खो आप मुझे डिया मुझें ब भी सफोरे कि यॵ pos wsp प्सक्रिप्शन ने आप, जय देग hybrid ज़त्ते हो जिस्क्रिप्शन चाइड़ा को थिडियार